निर्गमन अध्याय तीस फिर धूप चलाने के लिए बाबूल के लकड़ी की वेदी बनाना उसकी लंबाई एक हाथ और चवडाई एक हाथ की हो वह चौकोर हो और उसकी उचाई दो हाथ की हो और उसके सिंग उसी तुकड़े से बनाये जाए और वेदी के उपर वाले पल्ले और चारो और की अलंगों और सिंगों को चोके सोने से मड़ना और इसकी चारो और सोने की एक बाड़ बनाना और इसकी बाड़ के नीचे इसके दोनों पल्ले पर सोने के दोदो कड़े बनाकर इसके दोनों और लगाना वे इसके उठाने के डंडों के खानों का काम देंगे और डंडों को बबुल की लकडी के बना कर उनको सोने से मढ़ना और तू उसको उस परदे के आगे रखना जो साक्षी पत्र के संदुक के सामने है अर्थात प्रायश्चित वाले ढगने के आगे जो साक्षी पत्र के पर है वही मैं तुझ से मिला करूंगा और उसी वेदी पर हारुन सुगंदित धूप चलाया करे प्रति दिन भोर को जब दीपक को ठीक करे तब वह धूप को जलाये तब गोधुली के समय जब हारुन दीपकों को जलाये तब धूप चलाया करे यह धूप यहवा के सामने रित्य जलाया जाए और उस वेदी पर तूम और प्रकार का धूप न जलाना और न उस पर होम बली और न अन्न बली चढ़ाना और न इस पर अर्ग देना और हारुन वर्ष में एक बार इसके सिंगों पर प्रायसचित्त करे और तुम्हारी पीड़ी-पीड़ी में वर्ष मे एक बार प्रायस्चित के पापबली के लोहो से इस पर प्रायस्चित किया जाए यहां यहवा के लिए परमपवित रहे और तब यहवा ने मूसा से कहा जब तू इसराइलियों की गिंती लेने लगे तब वे गिनने के समय जिनकी गिंती हुई हो अपने अपने प्राणों के यहवा को प्रायश चित दे, जिससे जब तू उनकी गिंती कर रहा हो, उस समय कोई विपत्ती उन पर न आ पड़े, जितने लोग गिने जाए, वे पवित्र स्थान के शेकल के लिए आधा शेकल दे, यह शेकल बीस गेरा का होता है, यहवा की भेट आधा शेकल का हो, बीस वर्ष के वा उससे अधिक अवस्ता के जितने गिने जाए, उनमें से एक एक जन यहवा की भेट दे, जब तुम्हारे प्राणों के प्रायश चित्त के निमित्त यहवा की भेट दी जाए, तब न तो धनी लोग आधे शेकल से अधिक दे, और न कंगा लोग उससे कम दे और तू इस्राइलियों से प्रायश चित्त का रुपया लेकर मिलाप वाले तंबू के काम मिलाना, जिससे वह यहवा के सनमुख इस्राइलियों के समरनार्थ चिंध ठेरे, और उनके प्राणों का प्रायश चित्त भी हो, और यहवा ने मूसा से कहा, दोने के लिए पीतल क एक हवजी और हुसका पाया पीतल का बनाना और उसे मिलाप ओले तंबू और वेदी के बीच में रखकर उसमें जल भर देना और उसमें हारून और उसके पुत्र अपने हाथ पाऊ दोया करें जब-जब वे मिलाप वाले तंबु में प्रवेश करें तब-तब वे हात पाव जलसे धुए, नहीं तो मर जाएंगे। और जब-जब वे वेधी के पास सेवा टहल करनें अरठाप यहोवा के लिए हव्य जलाने को आए तब-तब वे हात पाव धुए, नहो की मर जाए। यह हारुन और उसके पीडी-पीडी के वंश के लिए सदा की विधी ठेरे। फिर यहोवाने मूसा से कहा, तू मुख्य-मुख्य सुगंद द्रव्य अर्थात पवित्रस्थान के शेकल के अनुसार पांच सो शेकल अपने आप निकला हुआ गंधरश और उसका आधा अर्थात अड़ाइसो शेकल सुगंदी दालचीनी और अडइसो शेकल सुगंदी और पांच सो शेकेल तज और एक हिन चलपाई का तेल लेकर उनसे अभिशेक का पवित्र तेल अर्थात गंधी की रिती से तयार किया हुआ सुगंधी तेल बनाना। यहाँ अभिशेक का पवित्र तेल ठहरे और उससे मिलापवाले तंबू का और साक्षिपत्र के संदुक का और सारे सामान समेत मेज का और सामान समेत दिवट का और धूपवेदी का और सारे सामान समेत होमवेदी का और पाय समेत हाउदी का अभिशेक करना और उनको पवित् ठेरे और जो कुछ उनसे छूजाएगा वह पवित्र हो जाएगा फिर हारुन का उसके पुत्रों के साथ अभिशेक करना और इस प्रकार उन्हें मेरे लिए याजग का काम करने के लिए पवित्र करना और इस्राइलियम को मेरी यहाग्या सुनाना कि वह तेल तुम्हारी तेल होगा वह किसी मनुष्र की देहपर न डाला जाए और मिलावट में उसके सामान और कुछ न बनाना वह तो पवित्र होगा वह तुम्हारे लिए पवित्र होगा जो कोई उसके समान कुछ बनाए वा जो कोई उसमें से कुछ पराए कुलवाले पर लगाए वह अपने लोगों में से नाश किया जाए फिर यहवा ने मुसा से कहा बोल नखी और कुरुंद से सुगंद द्रव्य निर्मल लोबान समेथ ले आना ये सब एक तौल के हो और उनका धूप अर्थात लोन मिलाकर गंधी की रिती के अनुसार चोखा और पवित्र सुगंद द्रव्य बनवाना फिर उसमें से कुछ पीस में साक्षी पत्र के आगे जहां पर मैं तुझ से मिला करूंगा वहां रखना वह तुम्हारे लिए परम पवित्र होगा और जो धूप तू बनवाएगा मिलावट में उसके समान तुम लोग अपने लिए और कुछ न बनवाना वह तुम्हारे आगे यहवा के लिए पवि निर्गमन अध्याय तीस फिर धूप चलाने के लिए बाबुल के लकड़ी की वेदी बनाना उसकी लंबाई एक हाथ और चवडाई एक हाथ की हो वहाँ चौकोर हो और उसकी उचाई दो हाथ की हो और उसके सिंग उसी तुकड़े से बनाये जाए और वेदी के उपर वाले पल्ले और चारो और की अलंगों और सिंगों को चोके सोने से मड़ना और इसकी चारो और सोने की एक बाड़ बनाना और इसकी बाड़ के नीचे इसके दोनों पल्ले पर सोने के दोधो कड़े बनाकर इसके दोनों और लगाना वे इसके उठाने के डंडों के खानों का काम देंगे और डंडो को बबुल की लकडी के बनाकर उनको सोने से मढ़ना और तू उसको उस परदे के आगे रखना जो साक्षी पत्र के संदुक के सामने है अर्थात प्रायश्चित वाले ढगने के आगे जो साक्षी पत्र के ऊपर है वही मैं तुछ से मिला करूंगा और उसी वेदी पर हारून सुगंदित धूप चलाया करे प्रति दिन भोर को जब देखना जो सामने है और तू पत्र के सामने है के अर्थात प्रति दिन भोर को जब नियुक के सामने हैं